हेलो बच्चों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे चैनल इजी वेज में। बच्चों, आज हम आपके लिए लेके आए कक्षा आठवीं की गणित विषय की कार्यपत्रक नंबर 26। बच्चों, जैसे कि आप सभी जानते हैं, सबसे पहले यहाँ पे हमें अपना नाम लिखना होता है और अगले फील्ड में हमें अपने कक्षा अध्यापक का नाम लिखना होता है। चलिए देखते हैं अपनी Worksheet. उससे पहले बच्चों, अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो उन्हें लाइक करना और अपने फ्रेंड्स साथ शेयर करना ना भूलें। चलिए देखते हैं अपनी Worksheet. आज की हमारी Worksheet टाइटल है बच्चों, घन के अभाज्य गुणनखंड। यहाँ पे हमें कुछ चीजें बताई गई हैं। सबसे पहले बताया गया किसी संख्या के गुणनखंड में सभी गुणनखंड अभाज्य होते हैं तो उस संख्या का अभाज्य गुणनखंड कहते हैं। उदाहरण 500 के यहाँ पे गुणनखंड दिखाए गए हैं, दो गुणा दो गुणा पाँच गुणा पाँच गुणा पाँच। अब बच्चे यहाँ पे 500 का अभाज्य गुणनखंड कैसे निकाल सकते हैं वह दिखाया गया है। इसके बाद हमें कुछ चीजें बताई गई हैं, जैसे चिंटू और पिंटू के आपस की बात बताई गई है। चिंटू और पिंटू अच्छे दोस्त हैं, दोनों ही आठवीं कक्षा के छात्र हैं, दोनों ही गणित क्लब के सदस्य हैं। शनिवार के दिन दोनों गणित क्लब में भाग ले रहे हैं। उस दिन गणित क्लब की एक्टिविटी का नाम संख्याओं के साथ खेलना है। इसके बाद चिंटू पिंटू इस पर चर्चा कर रहे हैं। चिंटू कहता है, क्या आपको एक बात पता है? पिंटू कहता है, क्या? चिंटू बताता है, ऐसी बहुत सारी संख्याएं हैं जिनका अभाज्य गुणनखंड करने पर एक ही जैसी तीन अभाज्य संख्याएं मिलती हैं। जैसे आठ का अभाज्य गुणनखंड आता है दो गुणा दो गुणा दो। इसमें आठ के अभाज्य गुणनखंड में दो तीन बार आता है। इस बार चिंटू कहते हैं, हाँ, इन संख्याओं को हम घन संख्या कहते हैं। पिंटू कहता है, तो क्या यह आवश्यक है कि किसी संख्या के अभाज्य गुणनखंड के बाद एक ही प्रकार की संख्याएं हों? चिंटू कहते हैं, नहीं, जो संख्या के अभाज्य गुणनखंड में आता है उसको ट्रिपलेट होना जरूरी है, यानी तीन का एक समूह होना चाहिए। जैसे 216 का अभाज्य गुणनखंड है दो गुणा दो गुणा दो गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन है। यहाँ दो तथा तीन भी तीन तीन बार आया है, इसलिए यह संख्या पूर्ण घन संख्या है। इसके बाद बच्चों हमें एक प्रश्न दिया गया है, इसका हम आगे Solution देखेंगे। उससे पहले हमें एक चीज बताई गई है, एक ऐसी संख्या जिनके सभी अभाज्य गुणनखंड तीन के समूह में, उसे घन संख्या या पूर्ण घन संख्या कहते हैं। इसका बताया गया राम के पास जूतों का एक बॉक्स है जिसके विमाएं 15 सेंटीमीटर, 30 सेंटीमीटर तथा 15 सेंटीमीटर हैं। वह इस प्रकार के बक्सों का उपयोग करके एक घन बनाना चाहता है। घन बनाने के लिए कितने बक्सों की न्यूनतम संख्या की आवश्यकता होगी? इसका हल दिखाया गया है। घनाभ का आयतन क्या होगा? पंद्रह गुना तीस गुना पंद्रह। जब आप इसको देखेंगे बच्चों तो इसके गुणनखंड निकल के आएंगे दो गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन गुणा पाँच गुणा पाँच गुणा पाँच। यहाँ पे आप बच्चों देखेंगे तो यहाँ पे तीन और पाँच जो है वह तीन तीन के पेयर्स में है, समूह में है। इस प्रकार हम देखते हैं कि अभाज्य गुणनखंड करने पर दो केवल एक ही बार आया। पूर्ण घन बनाने के लिए दो गुणा दो की जरूरत होगी, क्योंकि बच्चों हमें दो का समूह भी पूरा करना पड़ेगा, तभी तो यह पूर्ण घन बनेगा।
इस प्रकार राम को दो गुणा दो यानी कि चार बक्सों की जरूरत होगी। अब बच्चों दी गई जानकारी के आधार पर हमसे कुछ और प्रश्न पूछे गए हैं, चलिए देखते हैं इन सभी प्रश्नों के उत्तर। पहला है, संख्याओं का अभाज्य गुणनखंड निकालें। बच्चों यहाँ पे तरीका दिखाया गया कि इसका अभाज्य गुणनखंड कैसे निकाल सकते हैं। हम इस संख्या को अलग-अलग संख्याओं से भाग करके देखते जाएंगे और जब आखिर में एक आ जाएगा वहां पर हम रुक जाएंगे। यहाँ पे बच्चों दिखाया गया तीन हजार तीन सौ पच्चीस का अभाज्य गुणनखंड क्या आएगा, वह आएगा पांच गुणा पांच गुणा सात गुणा उन्नीस। जिन जिन संख्याओं से हमने इसे भाग किया था वह इसके अभाज्य गुणनखंड में आ जाएंगे। अगला है सत्रह सौ अट्ठाईस। सत्रह सौ अट्ठाईस का बच्चों यहाँ पे तरीका दिखाया गया कैसे आप इसका अभाज्य गुणनखंड निकाल सकते हैं। इसके बाद सत्रह सौ अट्ठाईस का अभाज्य गुणनखंड आएगा तीन गुणा तीन गुणा तीन गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो। इसमें बच्चों तीन बार तीन आया और दो छह बार आया है। इसे आप लिख सकते हैं तीन की घात तीन और दो की घात छः। इस बार सत्ताईस का दिखाया गया है। इस प्रकार आप इसका अभाज्य गुणनखंड निकाल सकते हैं। यह आएंगे तीन गुणा तीन गुणा तीन यानी तीन की घात तीन। अगला है बच्चों एक हज़ार। एक हज़ार का आप इस प्रकार से अभाज्य गुणनखंड निकाल सकते हैं, जो आएगा आपका पाँच गुणा पाँच गुणा पाँच गुणा दो गुणा दो गुणा दो यानी पाँच की घात तीन गुणा दो की घात तीन। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी पूर्ण घन संख्या है? यहाँ पे हम बताना कि कौन सी संख्याएं पूर्ण घन संख्या हैं। सबसे पहले हमें दिया गया दो सौ सोलह है, तो बच्चा इसको हम अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे। पहले इसका जो आएगा तीन गुणा तीन गुणा तीन गुणा दो गुणा दो गुणा दो। आप देखेंगे तो यहाँ पे तीन और दो दोनों तीन तीन के समूह में हैं, इसलिए यहाँ पर हम लिखेंगे यहाँ गुणनखंड में सभी अभाज्य संख्याएं तीन तीन बार आती हैं, इसलिए दो सौ सोलह एक पूर्ण घन है। इसके बाद बच्चों दिखाया गया दस हजार। आप कुछ इस प्रकार से इसके अभाज्य गुणनखंड निकाल सकते हैं, जो आएंगे आपके पाँच गुणा पाँच गुणा पाँच गुणा पाँच गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो। आप देखेंगे बच्चों इसमें यहाँ पर पाँच का एक तीन का समूह बन रहा है और दो का एक समूह बन रहा है तीन तीन का। इसके अलावा पाँच और दो बचते हैं जो समूह नहीं बना रहे। तो यहाँ पर हम लिखेंगे यहाँ गुणन के सभी अभाज्य संख्याएं तीन तीन बार नहीं आती हैं, इसलिए दस हजार एक पूर्ण घन संख्या नहीं है। अगला बच्चों सात सौ उनतीस। सात सौ उनतीस का बच्चों आप इस प्रकार से अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे, जो आएगा तीन गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन यानी तीन की घात तीन गुणा तीन की घात तीन, जिसे आप लिख सकते हैं नौ की घात तीन। यहाँ गुणनखंड में सभी अभाज्य संख्याएं तीन तीन बार आती हैं, इसलिए सात सौ उनतीस एक पूर्ण घन है। अगला है बच्चों दो हजार पच्चीस। जब आप बच्चों दो हजार पच्चीस का अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे तो आप देखेंगे पांच गुणा पांच एक बार आया, उसके बाद तीन गुणा तीन गुणा तीन का समूह पूरा होता है और एक तीन अकेला बचता है। यहाँ इसका आप लिखेंगे यहाँ गुणनखंड में सभी अभाज्य संख्याएं तीन तीन बार नहीं आती हैं, इसलिए दो हजार पच्चीस एक पूर्ण घन नहीं है। अगली संख्या बच्चों पंद्रह हजार छह सौ पच्चीस। आप जब बच्चों इसका अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे तो देखेंगे यह आएगा पांच गुणा पांच गुणा पांच गुणा पांच गुणा पांच गुणा पांच यानी पांच की घात तीन गुणा पांच की घात तीन, जिसे आप लिख सकते हैं पच्चीस की घात तीन। यहाँ गुणनखंड में सभी अभाज्य संख्याएं तीन तीन बार आती हैं, इसलिए पंद्रह हजार छह सौ पच्चीस एक पूर्ण घन है।
इसका बच्चों अगला प्रश्न दिया गया, वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात करें जिससे इन संख्या को गुणा करने पर यह पूर्ण घन संख्या बन जाए। बच्चों यहाँ पे हमें कुछ संख्या दी गई है जिनमें हमें बताना है कि किस चीज से गुणा करना पड़ेगा जिससे यह पूर्ण घन संख्या बन जाए। जिससे पहले हम क्या करेंगे बच्चों, पहले इनका अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे जो इस प्रकार निकलेगा। अब 243 का अभाज्य गुणनखंड आएगा बच्चों तीन गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन। यहाँ पे आप देखेंगे तो इसमें से एक समूह पूरा हो रहा है तीन तीन संख्याओं का और दूसरा समूह पूरा नहीं हो रहा है। तो दूसरे समूह को पूरा करने के लिए हम इसमें तीन से गुणा करेंगे, इसलिए हम यहाँ पे लिखेंगे 243 को तीन से गुणा करने पर यह पूर्ण घन संख्या बन जाएगी। अगला बच्चों बहत्तर, बहत्तर को बच्चों जो अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे तो यह आएगा दो गुणा दो गुणा दो का तो एक संख्या का समूह पूरा हो रहा है, वहीं तीन गुणा तीन का समूह पूरा नहीं हो रहा है, इसमें एक तीन की कमी है। तो इसमें हम लिखेंगे बहत्तर को तीन से गुणा करने पर यह पूर्ण घन संख्या बन जाएगी। इसका अगला बच्चों एक हजार एक सौ अट्ठासी, जब बच्चों इसके अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे तो आप देखेंगे ये आएगा तीन गुणा तीन गुणा तीन गुणा दो गुणा दो गुणा ग्यारह, जिसमें बच्चों आप देखेंगे तीन का समूह पूरा हो रहा है और दो में एक दो की कसर है समूह पूरा होने में, और ग्यारह में वहीं दो ग्यारह की कमी है समूह पूरा होने में। तो इसको हम लिखेंगे एक हजार एक सौ अट्ठासी को दो गुणा ग्यारह गुणा ग्यारह से गुणा करने पर यह पूर्ण घन बन जाएगी। अगला बच्चों तीन सौ बयानवे, इसको बच्चों सबसे पहले हम अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे जो आएगा आपका दो गुणा दो गुणा दो गुणा सात गुणा सात। इसमें आप देखेंगे दो का समूह पूरा हो रहा है परंतु सात का समूह पूरा नहीं हो रहा है, तो इसको पूर्ण घन संख्या बनाने के लिए सात का समूह पूरा करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम लिखेंगे तीन सौ बानवे को सात से गुणा करने पर यह पूर्ण घन बन जाएगी। अगला बच्चों एक सौ अट्ठाईस, एक सौ अट्ठाईस का बच्चों आप अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे तो आएगा दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो और उसके बाद एक दो बचता अकेला, इसका समूह पूरा नहीं होता है। बच्चों यहाँ पे एक आएगा दो की घात तीन गुणा दो की घात तीन गुणा दो। अब जो आखिरी दो बचा है इसका समूह हमें पूरा करना पड़ेगा, तभी यह संख्या पूर्ण घन संख्या बन सकती है। तो हम यहाँ पर लिखेंगे एक सौ अट्ठाईस को दो गुणा दो से गुणा करने पर यह पूर्ण घन संख्या बन जाएगी। बच्चों यह हमारी Worksheet का आखिरी प्रश्न था। इसी के साथ हमारी Worksheet यहाँ पर समाप्त होती है। आशा करते हैं आपको अच्छे समझ में आई होगी।
बच्चों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक करना और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो उसे आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें। हम आपके क्वेश्चन को जल्द से जल्द आंसर करने की कोशिश करेंगे। और बच्चों, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसी ही नई नई वीडियोस को देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन बटन ज़रूर दबाएं, जिससे हमारी कोई भी नई वीडियो आते ही आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you.